नमः शिवाय बच्चों, आज हम लोग इस वीडियो में काल पढ़ने वाले हैं। काल जिसे अंग्रेज़ी में हम लोग टेंस कहते हैं। टेंस आप लोगों ने अंग्रेज़ी में पढ़ा होगा, इंग्लिश में पढ़ा होगा टेंस, जिसे आज हम लोग हिंदी में पढ़ने वाले हैं। तो हिंदी में टेंस को हम लोग काल कहते हैं। सबसे पहले हम लोग जानेंगे काल किसे कहते हैं। क्रिया के जिस रूप से किसी कार्य के होने के समय का बोध हो उसे हम लोग काल कहते हैं। बोध हो मतलब पता चले, उसे हम लोग काल कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे मैंने यहाँ पे दिया हुआ है, वह पत्र लिखेगा, मतलब उसने अभी पत्र लिखा नहीं, लिखेगा मतलब वो लिखेगा से क्या पता चल रहा है कि यह पत्र लिखने का कार्य होगा, होने वाला है, ठीक है। तो इससे हम लोग को काल के बारे में पता चलता है, समय के बारे में पता चलता है क्रिया के द्वारा। दूसरा क्वेश्चन है, काल के कितने भेद हैं? काल के तीन भेद हैं, भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्यत काल। इन तीनों कालों के संबंध में हम लोग जानेंगे। सबसे पहले भूतकाल, क्रिया के जिस रूप से बीते हुए समय का बोध हो उसे भूतकाल कहते हैं। जैसे मैंने पुस्तक पढ़ ली, पढ़ ली मतलब काम हो चुका, पुस्तक पढ़ने का कार्य हो चुका है, तो ये क्या हो गया, भूतकाल मतलब बीत चुका है। हम्म वर्तमान काल, क्रिया के जिस रूप से चल रहे समय का बोध हो उसे वर्तमान काल कहते हैं। वर्तमान काल किसे कहते हैं? क्रिया के जिस रूप से चल रहे समय का बोध हो, मतलब जो समय चल रहा है उसे हम लोग वर्तमान काल कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल भी है, रमेश खेल रहा है, तो खेल रहा है मतलब खेलने का कार्य हो रहा है, तो ये वर्तमान काल। अब हम लोग देखेंगे भविष्यत काल किसे कहते हैं। क्रिया के जिस रूप से आने वाले समय के बारे में पता चले उसे भविष्यत काल कहते हैं। मतलब जो समय आने वाला है वो भविष्यत काल है। तो क्रिया के जिस रूप से हमें पता चले कि आने वाले समय में काम होगा वो भविष्यत काल है। जैसे एग्जाम्पल यहाँ पे है, तुम कल स्कूल जाओगे, तो तुम कम तुम कल स्कूल जाओगे यानी ये भविष्य के बारे में पूछी जा रही, कल के आने वाले कल के बारे में पूछी जा रही है, तो ये भविष्य काल है। इस तरह से हम लोगों ने तीनों कालों के संबंध में जाना। अगली वीडियो में मैं काल से संबंधित अभ्यास माला एक्सरसाइज लेकर आऊँगी, जिसे आप लोगों को करना होगा। तब तक के लिए नमः शिवाय। घर पे रहे, सुरक्षित रहें और ठीक तरीके से पढ़ाई करें। ओके।